मेरे चैनल टेग डीग पर आपका क्वागत है और आज की स्वीडियो में LL1 टेवल क्रियेट करने जा रहा हूँ तो एक्जम्पल सौल करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए जिससे कि मैं अपने चैनल दे को यूडियो डाले आप उसको देख सके हैं एक्जम्पल के तो जब हम LL1 टेवल क्रियेट करते हैं तो हमें 1st & Follow मैंने इस एक्जम्पल का पहले से निकाल लिए तो उस वीडियो का डिसक्रिप्शन लिंक मैंने अपने डिसक्रिप्सन में दे रखाया है आप उस वीडियो को देख सकते हैं तो हम L1 टेबल क्रेट करते हैं, जब हम first and follow निकाल लेंगे, तो हम यह table क्रेट करते हैं, terminals की और non-terminals की, यह सारे non-terminals हैं और यह terminal symbols हैं, तो सबसे पहले हम E के लिए देखते हैं, यहां पर देखते हैं, इसकी एक derivation equation है, तो हम इसमें bracket लगाएंगे और देखते हैं, इस पूरी equation का first क्या है, पूरी equation का first क्या हुआ T, जो T का first है, T का first क्या है bracket and id, जहांब हम bracket and id terminals है, वहांब हम इस पूरी equation को add कर देंगे, तो हमें पता है कि develop bracket and id यहाँ पर हम इस equation को add करना है equation क्या है e equal t e dash and e equal t e dash इसका काम खतम होगा है अब हम e dash की तरह बढ़ते हैं e dash के लिए हम देखते हैं क्या होगा हम पहले देखते हैं plus t e का तो हम देखते हैं इसका first क्या होगा plus plus का क्योंगी है नहीं कोई terminal यह से नहीं पर terminal नहीं है तो हम जहाँ प्लस आ रहा होगा वहाँ पे इसको add कर देंगी तो add कर देखते है e dash equal plus t e dash और कहीं है अब हम null की तरफ move करते हैं जहाँ पर हमें null मिल जाता है बहाँ पर हम first नहीं देखते हैं बहाँ पर हम right hand side में जो भी symbol है उसका follow देखते हैं तो e dash का हमें follow चेक करना है e dash का follow क्या है dollar and this sign तो यहाँ पर हम dollar और this sign की एगर यह वाला equation add कर देंगे e dash equal null तो यहाँ पर देखते हैं dollar की हम add कर देते हैं e dash equal dollar और यह वाला bracket क्या e dash equal dollar हम T की तरफ move करते हैं T के लिए solve करने के लिए हम यह देखेंगे की F T के लिए करेंगे तो हम F का first देखेंगे F का first क्या है F का first break and add add तो bracket & ID की पर हम यहाँ equation add कर देंगे bracket & AD पर यहाँ equation add कर देखेंगे T equal F T dash and ID ID के पर हम यहाँ equation add कर देखेंगे T equal F T das अब आगे मूब करते हां T dash की तरह फ्रम दिसका देखेंगे तो यहां पर में दीखता ट यहां पर a-trik ओक हम इसको add करतेंगे t-daq t-daq f t-daq हम इसकी तरफ मोग करेंगे यहाब हम देखते है नल है तो null के लिए हम t-daq का follow देगे तो t-daq का follow क्या है plus dollar and bracket तो हम t-daq equal null add करते हैं t-daq equal null फिर हम dollar state आपकरेंगे t-daq equal null तो इसमें वहाब थ हम f की तरफ your करते है इसام देखना है फिर आप ब्रेकट है उब projects लिए हम वहाँ पे यह equation लिख देंगे तो ब्रहे किटा रहा है यहाँ पर हम बूब करते हैं id की तरह इसका first id होगा तो हम लिख देंगे f equal id id की जाएगे f equal id दोस्तो ऐसे हम ll1 table create कर सकते हैं जोकि काफी simple है अगस्तो आपको कोई भी समय में नहीं आया होगा तो इसे कमेंट में लिखके बताएए मैं और भी एक example आपके लिए upload कर दूँगा और अगर दोस्तो आपके वीडियो अच्छे लागा होगा तो प्लीज लाइक कीजिए दोस्तों को शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए मेरा चैनल जिससे की आपको एक लिटेश्ट नोटिफिए में बिल से के वीडियो का और आप देख सेके करें है और आपके लिए करें और देख से का और अब है कि आपके लिए और आपके लिए।